नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं Master Video Official. और अभी ढेर सारा कमेंट आ रहा RRB और rrc के रिगार्डिंग कि rrc वाला वेतन कम देता है, अगर वो एग्ज़ाम कंडक्ट करवाता है फिर पैटर्न अलग होता है, ये सब चीज़ तो थोड़ा जानना भी ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप देखो तो एनटीपीसी का एग्ज़ाम RRB लिया था, ग्रुप डी का एग्ज़ाम rrc ले रहा है। इससे पहले जो 18 में हुआ था एग्ज़ाम ग्रुप डी का, वो RRB लिया हुआ था। तो क्या सब है, इस पर पूरा बात करेंगे, थोड़ा समझ में भी आएगा। अगर बात करें RRB रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड और rrc रेलवे रिक्वायरमेंट सेल, पहले जो था कोई भी एग्ज़ाम रेलवे का RRB कंडक्ट करवाता था, और पहले तो ऐसा था कि हर एक जोन का अलग-अलग एग्ज़ाम होता था तो वो RRB कंडक्ट करवाता था। लेकिन 2005 में ग्रुप डी के लिए मेनली जो नीचे स्तर का एग्ज़ाम होता है ओनली सिर्फ ग्रुप डी के लिए, उसके लिए rrc बनाया गया। रेलवे में बात करें तो group A B C D तक होता है, जिसमें डी का rrc लेता है और बी का कोई एग्ज़ाम होता ही नहीं है। बी एक प्रमोशन करके वहाँ तक पहुँचता है लोग, और ए का यूपीएससी ही कंडक्ट करवाता, तो बच गया ओनली सी, जिसमें आप एनटीपीसी का देखें तो वो RRB कंडक्ट करवाता है। लेकिन 2018 में क्या हुआ था, एक ही साथ बहुत सारे कैंडिडेट थे और उतना कैपेसिटी rrc के पास नहीं था, तो इसीलिए वो एग्ज़ाम RRB कंडक्ट करवाया था। अब RRB RRC में एक डिफरेंस ये है कि rrc जो रेलवे रिक्वायरमेंट सेल है वो कम है, मतलब ये 16 है और RRB जो है वो 21 है। अब इसमें कोई फिक्स नहीं है, जैसे मालदा का अगर आप देखो तो कभी कोलकाता में चला जाता, कभी गुवाहाटी वाले में चला जाता, तो ये कोई फिक्स नहीं है। वो जब एग्ज़ाम का होता है तो वो उसके अकॉर्डिंग चला जाता है, ये कोई फिक्स नहीं है। मैं बार बार कह रहा हूँ ये कोई फिक्स नहीं है, कभी किसी में चला जाएगा। एक दो जोन ऐसा है जो कभी एक एक, एक दो RRB ऐसा है जो कभी कभी किसी दूसरे rrc में चला जाता है, नहीं तो संभवतः उसी के आसपास वाले को उसमें ले लिया जाता है। अब इसके वेतन की बात करें तो जनरली आप अलग-अलग साइट पे कहीं-कहीं आपको मिल जाएगा कि RRB जो है अधिक वेतन देता है। इसका मेन रीज़न यही है कि RRB एग्ज़ाम ही कंडक्ट करवाता है ग्रुप सी का, तो उसका वेतन तो अधिक होगा ही। लेकिन जैसा फॉर्म पे लिखा है कि ग्रुप डी का 1800 ग्रेड पे है, तो उसी पे अकॉर्डिंग करके, उसी के अकॉर्डिंग आपका वेतन मिलेगा। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि rrc ले रहा है या RRB ले रहा है। और साथ ही एग्ज़ाम का पैटर्न हार्ड और टफनेस ये तो पूरा हट ही गया, क्योंकि ना ही अब RRB और ना ही rrc, ये बस ओनली जोन के हिसाब से एग्ज़ाम कंडक्ट करवा रहा है टीसीएस, तो वही क्वेश्चन बना रहा है, वही सब कुछ कर रहा है। तो एग्ज़ाम का लेवल भी इस दोनों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हाँ, एक फ़र्क आ जाता है कि अगर आप RRB से हो, जैसे एनटीपीसी में आप जिस जोन से भरे हो, जैसे आपने पटना जोन से भरा, तो आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा वो पटना जोन में होगा। लेकिन rrc में क्या है, इसमें क्या होता है कि पटना, मुजफ्फरपुर और हाजीपुर ये सब आ गया हाजीपुर rrc में। तो जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तो सबको कहाँ भेजेगा, हाजीपुर rrc में। और इसमें मेडिकल वाले में थोड़ा गड़बड़ा जाता है, क्योंकि अगर आप सुविधा देखो जो सब कुछ का चेक करने का एक जो होता है ना इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें, जो भी हो, जैसे अमीर गरीब की बात करें तो rrb में अधिक सुविधा मिलता है एग्ज़ाम कंडक्ट करवाने से लेकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन या फिर मेडिकल इस सब में। लेकिन rrc उस लेवल का नहीं होता अलग-अलग जगह पे, तो ये थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ता है। लेकिन संभवतः लास्ट तक जो है वो आपको rrb में ही कर दिया जाता है, क्योंकि अभी तक rrc उस लेवल का एग्ज़ाम लिया ही नहीं, ये पहली बार ऐसा कर रहा है। जब तक चल पा रहा है चल पा रहा है, लेकिन लास्ट तक वो ऐसा कुछ कर ही देगा। तो I think समझ में आया होगा, कोई खास अंतर नहीं है, स्टूडेंट पे उसका बहुत अधिक फ़र्क नहीं पड़ता, वो सब उसका इंटरनल बात होता है, ठीक। लेकिन हाँ, बस यही है कि rrc थोड़ा कम है और rrb थोड़ा अधिक है, तो स्टूडेंट को समझने में थोड़ा कि इसमें कौन सा आता है, इसमें कौन सा होता है। और आपको प्रॉपर साइट पे कहीं भी ये चीज़ मिलेगा भी नहीं, कोई बताएगा भी नहीं, क्योंकि क्या होता है कभी-कभी कोई जो मतलब rrb है वो किसी rrc में चला जाता है, तो इसीलिए इसका कोई प्रॉपर ये भी नहीं है कि मैं भी आपको बता पाता, क्योंकि मैं एक दो बार सर्च किया कहीं कहीं का तो देख रहा था मालदा कभी गुवाहाटी वाले जोन में है, कभी कोलकाता वाले जोन में है, तो फिक्स कुछ है नहीं, तो इसीलिए मैं नहीं बता पाया। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।